सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग एक कथा सुनेंगे। कथा बड़ी धार्मिक, मार्मिक तथा आध्यात्मिक है। इस कथा को बड़े ही ध्यान से आप सुने, क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पे ही कथा समझ में आता है तथा कथा का आनंद भी आता है। तो चलिए कथा को सुनते हैं। आज हम लोग इसमें कुछ अलग ही तरह का है, उसको ध्यान से आप लोग सुने। जो प्रतिदिन संयम में रहकर केवल रात में भोजन करता है और मंत्र के जितने अक्षर हैं उतने लाख का चौगुना जप आदर पूर्वक कर लेता है, वह पौरश्चरिक कहलाता है। जो पुरश्चरण करके प्रतिदिन जप करता रहता है, उसके समान इस लोक में दूसरा कोई नहीं है। जप तीन प्रकार से किया जाता है, जिसमें मानस जप उत्तम है, उपांशु जप मध्यम है तथा वाचिक जप उससे निम्न कोटि का माना गया है। जप करते समय क्रोध, मद, छींकना, थूकना, जभाई लेना तथा कुत्तों और नीच पुरुषों की ओर देखना वर्जित है। यदि कभी वैसा हो जाए तो आचमन करे अथवा शिव शिवा का स्मरण करे या प्रणाम करे। सदाचारी मनुष्य शुद्ध भाव से जप और ध्यान करके कल्याण का भागी होता है। आचार परम धर्म है, आचार उत्तम धन है, आचार श्रेष्ठ विद्या है और आचार ही परम गति है।
आचारहीन पुरुष संसार में निंदित होता है और परलोक में भी सुख नहीं पाता। इसलिए सबको आचारवान होना चाहिए। आचारः परमो धर्मः, आचारः परम धनम, आचारः परमा विद्या, आचारः परमा गति। सदाशिव भगवान शंकर भगवती पार्वती से कहते हैं, सदाचार से हीन, पतित और अंत्यजय का उद्धार करने के लिए कलयुग में पंचाक्षर मंत्र से बढ़कर दूसरा कोई उपाय नहीं है। चलते फिरते, खड़े होते तथा स्वेच्छानुसार कर्म करते हुए अपवित्र अथवा पवित्र मनुष्यों द्वारा जप करने पर भी यह मंत्र निष्फल नहीं होता। किसी भी अवस्था में पड़ा हुआ मनुष्य यदि मुझमें उत्तम भक्ति भाव रखता है तो उसके लिए यह मंत्र निःसंदेह सिद्ध ही होगा। फिर भी छोटे छोटे कुछ फलों के लिए सहसा इस मंत्र का विनियोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह मंत्र महान फल देने वाला है। इसके अनंतर उपमन्यु ने साधक संस्कार और मंत्र महात्म्य का वर्णन करते हुए कहा कि साधक को बिना भोजन किए ही एकाग्रचित होकर एक सहस्त्र मंत्र का जप करना चाहिए।
ऐसा करने से वह इस लोक में विद्या, लक्ष्मी तथा सुख पाकर अंत में मोक्ष प्राप्त कर लेता है। नित्य नैमित्तिक कर्म में क्रमशः जल से, मंत्र से और भस्म से भी स्नान करके पवित्र होकर शिखा बांधकर यज्ञोपवीत धारण कर कुश की पवित्री हाथ में ले ललाट में त्रिपुंड्र लगाकर रुद्राक्ष की माला लिए पंचाक्षर मंत्र का जप करना चाहिए। श्री कृष्ण के द्वारा नित्य नैमित्तिक कर्मों के सुनने की इच्छा करने पर उपमन्यु जी कहते हैं, प्रातःकाल शयन से उठकर अपने दैनंदिनी कर्म का भली भांति चिंतन करके अरुणोदय काल में शौच, दंत धावन आदि कार्यों से निवृत्त होकर विधिवत किसी पवित्र नदी में, सरोवर अथवा घर में ही प्रातःकालीन स्नान कर शुद्ध वस्त्र धारण करना चाहिए। यदि जल से स्नान करने में व्यक्ति असमर्थ हो तो भीगे हुए शुद्ध वस्त्र से अपने संपूर्ण शरीर को पोंछना चाहिए। भस्म स्नान अथवा मंत्र स्नान शिव मंत्र से करना चाहिए। इसके बाद महादेव का ध्यान करके सूर्य स्वरूप शिव को अर्घ प्रदान करना चाहिए। प्रातःकालीन संध्या से निवृत्त होकर देवताओं, ऋषियों, पितरों एवं भूतों के निमित्त तर्पण विधि पूर्वक करके अर्घ प्रदान करना चाहिए।
इसके अनंतर उपमन्यु जी करन्यास की विस्तृत विधि का वर्णन करते हुए यह निर्देश किया कि ललाट पर भस्म से स्पष्ट त्रिपुंड्र लगाएँ। इसके साथ ही दोनों भुजाओं में हृदय स्थल पर तिलक लगाकर सिर पर, कंठ में, कान में तथा हाथ में रुद्राक्ष को धारण करे। अपवित्र अवस्था में रुद्राक्ष धारण नहीं करना चाहिए। बताई गई रीति से न्यास द्वारा अपने में शिव तत्व का आधान करके तथा पशु भावना का त्याग करके मैं शिव हूँ, इस प्रकार विचार कर शिव कर्म करे। कर्म यज्ञ, तप यज्ञ, जप यज्ञ, ध्यान यज्ञ तथा ज्ञान यज्ञ, ये पाँच प्रकार के यज्ञ कहे गए हैं। इन पाँच यज्ञों में ध्यान यज्ञ तथा ज्ञान यज्ञ की विशेष महिमा है। जिसने ध्यान तथा ज्ञान प्राप्त कर लिया, उसने मानो भवसागर प्राप्त कर लिया। ज्ञान से ध्यान योग सिद्ध होता है और पुनः ध्यान से ज्ञानोपलब्धि होती है। इन दोनों से मुक्ति हो जाती है। तो आज के लिए इतना ही। फिर किसी दिन अन्य वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण। सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग एक कथा सुनेंगे। कथा बड़ी धार्मिक, मार्मिक तथा आध्यात्मिक है। इस कथा को बड़े ही ध्यान से आप सुने, क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पे ही कथा समझ में आता है तथा कथा का आनंद भी आता है। तो चलिए कथा को सुनते हैं। यह जो कथा है, यह इस कहानी को आप समझ सकते हैं। यह श्रवण कुमार का है। श्रवण कुमार कौन थे, उनको जानते हैं। श्रवण कुमार जाति से वैश्य थे।
इनके माता पिता दोनों आँखों से नहीं देख सकते थे। बड़ी सावधानी और श्रद्धा से ये उनकी सेवा करते थे। अपने माता पिता के प्रत्येक इच्छा को पूरा करने का प्रयत्न करते रहते थे। इनके माता पिता की इच्छा हुई कि तीर्थ यात्रा किया जाए। तब श्रवण कुमार एक कांवर बनाई और उनमें दोनों को बैठाकर कंधे पर उठाए हुए ये यात्रा कराने लगे। ब्राह्मण के लिए तो भिक्षा मांगकर जीविका निर्वाह कर लेने की विधि है, किंतु दूसरे वर्ण के लोग यदि दरिद्र हो और तीर्थ यात्रा कर रहे हो तो बिना मांगे जो कुछ अपने आप कोई दे दे, उसी से जीवन निर्वाह करना चाहिए। लेकिन श्रवण कुमार तो वन से कंदमूल फल ले आया करते थे और उसी से माता पिता तथा अपना भी काम चला लेते थे। दूसरे का दिया हुआ अन्न भी वे नहीं लेते थे। इसी प्रकार यात्रा करते हुए अयोध्या के समीप जंगल में पहुँचे। वहाँ रात्रि के समय माता पिता को प्यास लगी। श्रवण कुमार पानी लेने के लिए अपना तुम्बा लेकर सरयू तट पर गए।
जब तक कोई पूरी सावधानी से धर्म की रक्षा करता है, धर्म उसे समस्त विपत्तियों से बचा लेता है। किंतु जब प्रमादवश धर्म की मर्यादा का ध्यान नहीं रखा जाता, तब कोई न कोई भूल अवश्य होती है और उसका परिणाम भी सामने आता है। धर्मशास्त्र की आज्ञा है कि युद्ध को छोड़कर अन्य कहीं भी हाथी को मारना पाप है। दूसरे यह भी मर्यादा है कि बिना पूरा निश्चय किए हुए केवल अनुमान करके कहीं कोई अस्त्र न चलाया जाए। महाराज दशरथ उस समय अकेले ही आखेट के लिए निकले थे। उस दिन या उन दिनों अयोध्या के समीप के वन में जंगली हाथी रहते रहे होंगे। श्रवण कुमार ने जब पानी में अपना तुम्बा डुबोया, तब उससे जो शब्द हुआ उसे सुनकर महाराज ने समझा कि कोई हाथी जल पी रहा है। उन्होंने शब्दवेधी बाण छोड़ दिया। एक तो केवल अनुमान के आधार पर बाण चलाया गया, दूसरे हाथी समझकर भी बाण नहीं चलाना था, क्योंकि आखेट में हाथी का मारना वर्जित है। बाण जाकर श्रवण कुमार की छाती में लगा।
और वे चीख मारकर गिर पड़े तथा कराहने लगे। महाराज वह शब्द सुनकर वहाँ पहुँचे तो देखा कि एक वलकलधारी निर्दोष बालक भूमि पर पड़ा है। उसकी जटाएँ बिखर गई हैं, पात्र का जल गिर गया है और उसका शरीर धूल तथा रक्त से लथपथ हो रहा है। उसने महाराज को देखकर कहा, राजन, मैंने तो आपका कभी कोई अपराध नहीं किया था। आपने मुझे क्यों मारा? मेरे माता पिता दुर्बल तथा आँखों से नहीं देख सकते। उनके लिए मैं यहाँ जल लेने आया था। वे मेरी प्रतीक्षा करते होंगे। उन्हें क्या पता कि मैं यहाँ इस प्रकार पड़ा हूँ। पता लग जाए तो वे चल नहीं सकते। मुझे अपनी मृत्यु का कोई दुख नहीं है, किंतु मुझे अपने माता पिता के लिए बहुत दुख है। आप उन्हें जाकर यह समाचार सुना दे और जल पिलाकर उनकी प्यास शांत करें। महाराज दशरथ शोक से व्याकुल हो रहे थे। श्रवण ने उन्हें अपने माता पिता का पता तथा वहाँ पहुँचने का मार्ग बताकर आश्वासन दिया, आपको ब्रह्म हत्या नहीं लगेगी। मैं ब्राह्मण नहीं, वैश्य हूँ, पर मुझे बड़ा कष्ट हो रहा है। आप यह अपना बाण मेरी छाती से निकाल दें। बाण निकालकर यह प्राण निकालने पर व्यथा से तड़प कर एवं कांप कर श्रवण ने शरीर छोड़ दिया। अब महाराज दशरथ पश्चाताप करते हुए जल के पात्र को सरयू के जल से भरकर श्रवण के माता पिता के पास पहुँचे। वहाँ पहुंचकर दुख से भरे हुए कंठ से किसी प्रकार उन्होंने अपने अपराध का वर्णन किया। वे दोनों वृद्ध दंपति पुत्र के मरने की बात सुनकर अत्यंत व्याकुल हो गए। उन्होंने रोते रोते महाराज से कहा कि हमें अपने पुत्र के मृत शरीर के पास पहुँचा दो। महाराज दशरथ ने दोनों को कंधे पर उठाकर वहाँ पहुँचाया। उसी समय महाराज ने देखा कि मुनि कुमार श्रवण माता पिता की सेवा के फल से दिव्य रूप धारण करके विमान पर बैठकर स्वर्ग को जा रहे हैं। उन्होंने आश्वासन देते हुए अपने माता पिता से कहा, आप दोनों की सेवा से मैंने यह उत्तम गति प्राप्त की है। आप मेरे लिए शोक न करें। आप लोग भी शीघ्र ही मेरे पास आ जाइएगा। इसके पश्चात उन दोनों ने सूखी लकड़ियाँ एकत्र कराकर उस पर श्रवण का मृतदेह रखवाया। सरयू में स्नान करके अपने पुत्र को जलांजलि दी और फिर उसी चिता में गिरकर शरीर छोड़ दिया। अंतिम समय उन्होंने दुख के वेग में महाराज को शाप दे दिया। जैसे पुत्र के वियोग में हम दोनों मर रहे हैं, वैसे ही तुम्हारा शरीर भी पुत्र के वियोग में ही छूटेगा। श्रवण के माता पिता भी अपने पुत्र के पुण्य प्रभाव से उत्तम लोक को प्राप्त हुए। इस प्रकार श्रवण ने माता पिता की सेवा करके उस धर्म प्रभाव से अपना तथा माता पिता का उद्धार कर दिया। तो आज के लिए इतना ही। फिर किसी दिन अन्य वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।
सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग एक कथा सुनेंगे। कथा बड़ी ही धार्मिक, मार्मिक तथा आध्यात्मिक है। इस कथा को बड़े ही ध्यान से आप सुने, क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पे ही कथा समझ में आता है तथा कथा का आनंद भी आता है। तो चलिए कथा को सुनते हैं।
महर्षि वशिष्ठ के शाप से आठों वसुओं को मनुष्य योनि में जन्म लेना। उन्होंने भगवती गंगा को अपनी माता बनने के लिए प्रार्थना करके उन्हें राजी कर लिया। पुरुवंश में उत्पन्न राजा प्रतीप के पुत्र शांतनु को गंगा जी ने अपना पति बनाया। उन्होंने महाराज शांतनु से यह वचन ले लिया था कि वे गंगा देवी के किसी कार्य में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। तब अब जो पुत्र उत्पन्न होता, उसे गंगा जी अपनी धारा में ले जाकर डाल आती थी। राजा शांतनु इसलिए कुछ नहीं बोलते थे कि वे कहीं चली न जाए। इस प्रकार जब सात पुत्रों को वे जल में डाल चुकी और आठवां पुत्र हुआ, तब राजा ने कहा, तुमने मेरे सात पुत्र तो मार ही दिए, एक बालक तो मुझे दे दो। गंगा जी ने कहा, ये बच्चे तो वसु थे, शाप के कारण ये मनुष्य योनि में आए थे। मैंने इन्हें फिर इनके लोक भेज दिया। यह आठवां बच्चा भी वसु है, पर इसी के अपराध के कारण शाप हुआ था। यह दीर्घकाल तक मनुष्य लोक में रहेगा। आपने मेरे कार्य में बाधा देकर नियम तोड़ा है, इसलिए अब मैं जाती हूँ। आपका यह पुत्र बड़ा होकर आपके पास आ जाएगा।
गंगा जी उस बालक को लेकर अंतर्धान हो गई। एक दिन राजा शांतनु गंगा किनारे घूम रहे थे। उन्होंने देखा कि गंगा जी में बहुत थोड़ा जल रह गया है। इसका कारण जानने के लिए आगे बढ़े तो उन्होंने देखा कि एक तेजस्वी बालक दिव्य अस्त्रों का अभ्यास कर रहा है। उसने अपने बाणों से गंगा की धारा रोक दी है। गंगा जी ने प्रकट होकर राजा को बताया कि यह उनका आठवां पुत्र है। उस कुमार को राजा शांतनु अपने साथ ले आए और उसका नाम उन्होंने देवव्रत रखा। महर्षि वशिष्ठ से देवव्रत ने संगोपांग वेदों की शिक्षा पाई थी। दैत्य गुरु शुक्राचार्य तथा देवगुरु बृहस्पति ने उनको राजनीति की शिक्षा दी थी तथा भगवान परशुराम ने उन्हें धनुर्वेद की शिक्षा दी थी। महाराज शांतनु एक दिन यमुना तट पर घूम रहे थे। वहाँ उन्हें बहुत उत्तम सुगंध मिली। वह सुगंध योजन गंधा सत्यवती के शरीर की थी। सुगंध की खोज करते हुए राजा सत्यवती के पास पहुँचे। वे उसके स्वरूप पर मोहित हो गए और उन्होंने उसे अपनी पत्नी बनाना चाहा। सत्यवती का पालन पोषण निषाद राज के यहाँ हुआ था। राजा शांतनु ने जब निषाद राज से उनकी कन्या मांगी, तब निषाद राज ने कहा, मैं अपनी कन्या आपको तभी दे सकता हूँ जब आप यह प्रतिज्ञा करें कि आपके पीछे इस कन्या के गर्भ से उत्पन्न पुत्र ही राज्य का अधिकारी होगा। यद्यपि महाराज शांतनु सत्यवती पर आसक्त हो गए थे, परंतु अपनी विनयी, सुशील तथा योग्य पुत्र देवव्रत को उसके अधिकार से वंचित करना उन्होंने स्वीकार नहीं किया और वे लौट आए। महाराज शांतनु लौट तो आए, पर उनका चित्त सत्यवती में ही लगा रहा। इस चिंता में वे दुर्बल पड़ने लगे। देवव्रत ने मंत्रियों तथा सेवकों से पूछकर किसी प्रकार पिता की चिंता का कारण जान लिया। वे बड़े बूढ़े क्षत्रियों को लेकर निषाद राज के यहाँ गए और उनकी कन्या को अपने पिता के लिए मांगा। निषाद राज ने कहा, यह कन्या मेरी नहीं है। यह आप जैसे ही उच्च राजकुल में उत्पन्न हुई है। इसके पिता ने मेरे यहाँ इसके पालन पोषण के लिए रखा है और वे तप करने चले गए हैं। उनकी भी इच्छा यही है कि इसका विवाह आपके पिता से हो। किंतु इस संबंध में यह दोष है कि इसके पुत्रों की आपसे प्रतिद्वंदिता हो जाएगी और आपसे शत्रुता करके तो देवता भी जीवित नहीं रह सकते। देवव्रत ने कहा, निषाद राज, मैं प्रतिज्ञा करता हूँ कि इसके गर्भ से उत्पन्न पुत्र ही हमारा राजा होगा। निषाद राज को इतने से संतोष नहीं हुआ। उन्होंने कहा, राजकुमार, आपकी प्रतिज्ञा तो आप जैसे उत्तम पुरुष के ही योग्य है, किंतु मुझे भय है कि आपका पुत्र सत्यवती के पुत्र से राज्य छीन लेगा। देवव्रत ने कुछ सोचकर हाथ उठाकर कहा, मैंने अपने पिता के लिए राज्य का त्याग तो पहले ही कर दिया था। अब दूसरी प्रतिज्ञा करता हूँ कि आज से आजीवन ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करूँगा। इस प्रतिज्ञा के करते ही आकाश से पुष्पों की वर्षा होने लगी। देवताओं इतनी भीषण कठोर प्रतिज्ञा करने के कारण देवव्रत का नाम भीष्म रखा गया। जब निषाद राज कन्या लेकर कन्या को लेकर आए और भीष्म उस कन्या को अपने पिता को दे दिए, तब शांतनु ने आशीर्वाद देते हुए कहा, मेरा निष्पाप पुत्र जब तक जीना चाहेगा, तब तक मृत्यु उसका स्पर्श नहीं कर सकेगी। जब मेरे पुत्र की इच्छा होगी, तभी उसे मृत्यु आएगी। अपनी दृढ़ प्रतिज्ञा का जीवन भर भीष्म ने पालन किया और महाभारत के युद्ध में जब वे सरसैया पर गिर पड़े, शरीर के रोम रोम में बाण लगे होने पर भी पिता के वरदान के प्रभाव से सूर्य के उत्तरायण होने तक जीवित बने रहे। तो आज के लिए इतना ही। फिर किसी दिन अन्य वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।